गुड मॉर्निंग एवरीवन आज का सेशन है हिंदी। हिंदी में आज हम सीखेंगे चैप्टर नंबर फाइव गुनगुनाता मुर्गा, जिसमें हम सीखने वाले हैं ऊ की मात्रा वाले शब्द और ऊ की मात्रा का उच्चारण, ऊ की मात्रा का प्रयोग। अब तक हमने तीन मात्राएँ सीखी है, आ, ई और ई की मात्रा। आज हम सीखेंगे ऊ की मात्रा। तो वन बाय वन में ये लाइन पढ़ूँगी और ऊ की मात्रा वाले शब्दों का उच्चारण भी हम यहाँ पे देखेंगे। पहन कर मुर्गा ढीला कुर्ता गुनगुना रहा था एक धुन। एक मुर्गा था, वो ढीला कुर्ता पहनकर गुनगुना रहा था। चूहिया आई कुटर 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 गई उसकी दुम। जब वो ढीला कुर्ता पहनकर गाना गाते हुए जा रहा था तो एक चूहिया आई और वो उसकी दुम कुटर गई। ओके, फिर डूम दबाकर मुर्गा भागा, फड़फड़ सुनकर चुनमुन जागा। फिर वो मुर्गा अपनी डूम यानी पूंछ दबाकर भागा और उसकी भागने की फड़फड़ सुनकर चुनमुन जागा। मुर्गा भागा, जाटा कहता, सुन सुन मुर्गी सुन, चूहिया कुटर गई डुम। मुर्गा भागते हुए जाता था और कहता था, सुन सुन मुर्गी सुन, चूहिया कुटर गई डुम। और उसकी डुम किसने काट ली? चूहिया ने। तो यहाँ पे ये पाठ में मुर्गा, कुर्ता, गुनगुनाना, धून, चूहिया, कुटर कुटर, ये जो सारे वर्ड है वो ऊ की मात्रा के वर्ड है। यहाँ पे म म म के नीचे अगर ऊ की मात्रा नहीं लगाएँगे तो ये वर्ड क्या बनेगा? मरघा। और यहाँ पे ऊ नीचे ऊ की मात्रा लगाएँगे तो मुर्गा, यानी कि ऊ का उच्चारण किससे शुरू हुआ है? ऊ से। किससे? ऊ से। तो ये जो सारे वर्ड है ये हमें ऊ की मात्रा का उच्चारण सिखा रहे हैं। तो आज यह चैप्टर में आपने कौन सी मात्रा सीखी? ऊ की मात्रा। अभी हम कु से ग्नो तक ऊ की मात्रा का उच्चारण देखेंगे।
चैप्टर नंबर फाइव गुनगुनाता मुर्गा, ऊ की मात्रा। तो हम देखेंगे कु से ग्नु। तो क को उ की मात्रा कु, ख को उ की मात्रा खु, ग को उ की मात्रा गु, घ को उ की मात्रा घु, च को उ की मात्रा चु, छ को उ की मात्रा छु, ज को उ की मात्रा जु, ज़ को उ की मात्रा जु, ट को उ की मात्रा टु, ठ को उ की मात्रा ठु, ड को उ की मात्रा डु, ध को उ की मात्रा ढु, अण को अण को उ की मात्रा अणु, ट को उ की मात्रा टु, ठ को उ की मात्रा ठु, ड को उ की मात्रा डु, ढ को उ की मात्रा ढु, न को उ की मात्रा नु, प को उ की मात्रा पु, फ को उ की मात्रा फु, ब को उ की मात्रा बु, भ को उ की मात्रा भू, म को उ की मात्रा मु, य को उ की मात्रा यु, र को उ की मात्रा रु, ल को उ की मात्रा लु, व को उ की मात्रा वु, श को उ की मात्रा सु, श को उ की मात्रा शु, स को उ की मात्रा सु, ह को उ की मात्रा हु, क्ष को उ की मात्रा क्षु, त्र को उ की मात्रा त्रु, ज्ञ को उ की मात्रा घ्नु। तो ये थे कु से घ्नु तक की उ की मात्रा वाले व्यंजन। ओके, तो हमने यहाँ आज उ की मात्रा वाले व्यंजन और शब्द देखे। आपको होमवर्क में ये कु से ग्नु टू टाइम लिखना है। Thank you.